Hello dear students, स्वागत है आपका आपके अपने इस यूट्यूब चैनल Free Maths Class में। फ्रेंड्स, हमने पिछले लेक्चर में Decimal Fractions इस Chapter का Problem Set number 39 solve किया था। अब आज के इस लेक्चर में हम क्लास फिफ्थ का next new topic that is writing half, quarter, three quarters and one and a quarter in decimal form, ये टॉपिक स्टडी करने वाले हैं। एंड then इसके बाद हम इसी वीडियो में Problem Set 40 भी सॉल्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आप एंड तक जरूर देखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है। फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आज के इस लेक्चर में हम half, quarter, three quarters and one and a quarter in decimal form, that is इन सबको डेसिमल फॉर्म में कैसे राइट करते हैं, इनके बारे में हम आज के लेक्चर में discuss करने वाले हैं। तो फर्स्टली यहाँ पर क्या मेंशन किया है, हाफ। तो फर्स्टली यहाँ पर हमने राइट कर दिया first number and half. Half का मीनिंग क्या होता है, वन अपॉन टू। वन यहाँ पर क्या है, न्यूमरेटर है एंड टू है डिनोमिनेटर पर। हाफ का मीनिंग क्या होता है, वन अपॉन टू। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हाफ को डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना है तो क्या करेंगे, आप इसे दो तरीके से निकाल सकते हो। ओके, फर्स्टली आपको क्या करना है, ये जो डिनोमिनेटर है उसको देखना है। डिनोमिनेटर को किससे मल्टीप्लाई करने के बाद आपको टेन या फिर टेन का एक मल्टीपल मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर डिनोमिनेटर पर क्या है, टू है एंड टू के टेबल में टेन आता है, टू फाइव जा टेन होते हैं। Okay, two multiply by five means ten होंगे। तो फ्रेंड्स, हम क्या कर देंगे, यहाँ पर ये जो one upon two that is half है, इसको हम फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो फ्रेंड्स, हमें क्या मिलेगा, one upon two multiply by five. अब फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर क्या कर दिया, इस डिनोमिनेटर को टेन में कन्वर्ट करने के लिए फाइव से मल्टीप्लाई किया। ओके, तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई बाय फाइव कर दिया है। अब क्या करेंगे, न्यूमरेटर पर भी वही कैलकुलेशन करेंगे, that is numerator पर भी मल्टीप्लाई बाय फाइव। अब ये हमने क्यों किया, because friends, अगर आपको किसी फ्रैक्शन को डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना है तो आपको ज़्यादातर मैंने जो सिखाए हैं उसमें कुछ इस टाइप के फ्रैक्शंस सीखे थे हमने, वन अपॉन टेन। अब इसको अगर हमें डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना है तो क्या करेंगे, जो नीचे वाला डिनोमिनेटर है उसको देखेंगे, डिनोमिनेटर में कितने जीरोस हैं, एक ही जीरो है। तो फ्रेंड्स, हमारा जो डेसिमल पॉइंट है वो फर्स्ट प्लेस पर आने वाला है। यहाँ पर न्यूमरेटर पर क्या है, वन है, वन को एज इट इज राइट कर देंगे, हमारा डेसिमल पॉइंट फर्स्ट प्लेस पर आएगा। सो ये है जीरो प्लेस एंड ये है फर्स्ट प्लेस, यहाँ पर आएगा हमारा डेसिमल पॉइंट एंड यहाँ पर आएगा जीरो। अब यहाँ पर टेन है इसलिए हमने यहाँ पर सिर्फ क्या किया, टेन में जितने जीरोस है वो काउंट कर लिए एंड जितने जीरोस आएंगे उतने ही प्लेस पर हमारा डेसिमल पॉइंट आएगा। यहाँ पर हाफ के डिनोमिनेटर पर क्या है, टू है। ओके, So two is not ten, two ये नंबर टेन नहीं है, है ना। टू एंड टेन ये अलग अलग नंबर्स हैं। अगर डिनोमिनेटर पर टेन या फिर टेन के मल्टीपल्स आए, that is ten, hundred, one thousand, ten thousand, so इस टाइप में ही आप इसको ऐसे कन्वर्ट कर सकते हो सिंपली। तो फ्रेंड्स इसीलिए मैंने यहाँ पर क्या किया, टू को मल्टीप्लाई बाय फाइव कर दिया। अब यहाँ पर टू को मल्टीप्लाई बाय फाइव करने के बाद आपको क्या मिलता है, टेन मिलता है। तो ये टेन में कन्वर्ट हो जाएगा एंड आप सिंपली आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं, है ना। तो फ्रेंड्स अगर आप डिनोमिनेटर पर मल्टीप्लाई बाय फाइव करेंगे तो न्यूमरेटर पर भी मल्टीप्लाई बाय फाइव होना चाहिए, बिकॉज ये जो फ्रैक्शन है वन एंड हाफ इसकी वैल्यू चेंज नहीं होनी चाहिए। अगर आप इसे फिर से सॉल्व करते हो one multiply by five upon two multiply by five को, तो आपको फिर से क्या मिल जाएगा, वन अपॉन टू। ये फाइव फाइव कैंसिल हो जाएंगे बिकॉज ये न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर पर है। यहाँ पर होगा फाइव वन ज़ा फाइव एंड यहाँ पर भी फाइव वन ज़ा five. So friends one multiply by one means one and two multiply by one means two. हमें फिर से वही फ्रैक्शन मिल जाएगा। हमें इस फ्रैक्शन की वैल्यू चेंज नहीं करनी थी, सो इसलिए अगर आपको डिनोमिनेटर पर फाइव से मल्टीप्लाई करना है तो न्यूमरेटर पर भी फाइव से मल्टीप्लाई ही करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स ये मल्टीप्लिकेशन सॉल्व करते हैं। यह one multiply by five means five upon two multiply by five means कितने होते हैं, टेन होते हैं। सो फाइव अपॉन टेन ये फ्रैक्शन आया है। अब अगर इसे हमें डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना है तो क्या करेंगे, यहाँ पर कौन सा नंबर है डिनोमिनेटर पर, टेन है। सो टेन या फिर टेन के मल्टीपल्स जो आते हैं उनको हमें डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करने में कोई भी दिक्कत नहीं आती। सिर्फ आपको क्या करना है, टेन में कितने जीरोज हैं वो चेक करना है। यहाँ पर टेन में एक ही जीरो है, सो हमारा जो डेसिमल पॉइंट है वो फर्स्ट प्लेस पर आएगा। जितने जीरोज हैं उतने ही प्लेस पर डेसिमल पॉइंट आएगा। अगर आपको ये नहीं पता है तो इसे मेंशन कर लो, जितने जीरोज हैं उतने ही प्लेस पर डेसिमल पॉइंट आएगा एंड हमारा जो आंसर है वो हमेशा करेक्ट ही होगा। बट ये कौन से केस में यूज़ करना है आपको, सिर्फ अगर डिनोमिनेटर पर ten, hundred, one thousand, ten thousand, that is ten के मल्टीपल्स अगर डिनोमिनेटर पर आ जाए तो उसी केस में उस नंबर में जितने जीरोज हैं उसको काउंट करने हैं एंड उतने प्लेस पर हमारा डेसिमल पॉइंट आ जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्या है, फाइव अपॉन टेन है, तो टेन में कितने जीरोज हैं, एक ही जीरो। सो हमारा जो डेसिमल पॉइंट है वो फर्स्ट प्लेस पर आ जाएगा। जो न्यूमरेटर है उसको एज इट इज राइट कर लेंगे। यहाँ पर जीरो प्लेस होगा एंड यहाँ पर फर्स्ट प्लेस होगा। यहाँ पर आएगा हमारा decimal point and decimal point के लेफ्ट हैंड साइड पर हम जीरो लगा देते हैं। So our required answer is zero point five. So friends one upon two की वैल्यू हमें क्या मिली है, ज़ीरो पॉइंट फाइव। ये आपको हमेशा ध्यान में रखनी है, आपको Problem Set 40 में भी इसका यूज़ करना है। तो फ्रेंड्स ये हो गया हमारा पहला तरीका। अब दूसरे तरीके से भी आप इसे सॉल्व कर सकते हो। वो कैसे, मैं आपको एक रफ पेज लेके दिखाती हूँ। ओके, ये हमने रफ पेज ले लिया है। अब हमें क्या करना है, वन अपॉन टू को डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना है। ओके, डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना है मीन्स उसमें पॉइंट लाना है। तो फ्रेंड्स क्या करेंगे, वन है न्यूमरेटर पर एंड टू है डिनोमिनेटर पर, वन अपॉन टू है। फ्रेंड्स हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो डिनोमिनेटर है उससे इस न्यूमरेटर को डिवाइड कर देंगे। यहाँ पर ये क्या हो गया, डिवीजन का साइन, वन डिवाइडेड बाय टू है, वन डिवाइडेड बाय टू, इसको ही हमने यहाँ पर कैसे राइट किया है, वन अपॉन टू, ऐसे इसे यहाँ पर हमने राइट किया है। बिकॉज हमारा ये कॉन्सेप्ट चैप्टर चल रहा है फ्रैक्शंस का, सो इसलिए हमने इसे ऐसे राइट किया है वन अपॉन टू। तो फ्रेंड्स सिंपली हम क्या कर देंगे, टू से इस वन को डिवाइड कर देंगे। ये कैलकुलेशन करते हैं। अब टू के टेबल में तो वन नहीं है, टू जीरो जार जीरो होगा। ओके, वन माइनस जीरो में कितने होंगे, फिर से वन। ओके, अब नेक्स्टली क्या करना है, जीरो के बाद पॉइंट लगा देना है। ओके, अगर आप पॉइंट लेते हो तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली जीरो आ जाएगा एंड टू के टेबल में टेन हो, सो फ्रेंड्स टू फाइव ज़ा टेन हो जाएंगे, टेन माइनस टेन में जीरो। सो हमें यहाँ पर डेसिमल फ्रैक्शन मिला है जीरो पॉइंट फाइव। मैंने आपको यहाँ पर ही बताया था वन अपॉइंट टू का मीनिंग जीरो पॉइंट फाइव होता है। ओके, ये था हमारा पहले तरीके से एंड दूसरे तरीके से भी वही आंसर आया है। So our answer is correct. One upon two that is half का मीनिंग डेसिमल फॉर्म में क्या होता है, zero point five. So this is our required answer. अब फ्रेंड्स हम क्वार्टर का भी discuss करते हैं। ओके फ्रेंड्स, अभी अभी हमने हाफ के बारे में discuss किया था। हाफ का मीनिंग ही क्या होता है, जीरो पॉइंट फाइव। अब हम क्वार्टर के बारे में discuss करने वाले हैं। तो क्वार्टर में क्या होता है, वन फोर्थ होता है। क्वार्टर को हम क्या बोलते हैं, वन फोर्थ भी बोल सकते हैं। एंड इसको कैसे राइट करेंगे, वन अपॉन फोर, ये होता है क्वार्टर का मीनिंग। ओके, इसको आप वन क्वार्टर भी बोल सकते हो, only a quarter. Okay, one quarter means a quarter, सिर्फ आप क्वार्टर भी बोल सकते हो या फिर वन क्वार्टर भी बोल सकते हो। One quarter means one upon four. अब इस वन अपॉन फोर को हमें किस में कन्वर्ट करना है, डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो फ्रेंड्स वन अपॉन फोर ये जो डेसिमल फ्रैक्शन है इसके डिनोमिनेटर पर क्या है, फोर है। अगर आपको फोर को टेन के मल्टीपल में या फिर टेन में कन्वर्ट करना है तो क्या करेंगे, देखते हैं।
यहाँ पर डिनोमिनेटर पर क्या है, फोर है। अब फोर के टेबल में तो आपको टेन कभी भी नहीं मिलेगा। फोर के टेबल में आप चेक करके देख सकते हो, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व होते हैं। यहाँ पर एट है एंड यहाँ पर ट्वेल्व है। ट्वेल्व के आगे तो आपको टेन नहीं मिलेगा। तो फ्रेंड्स हम क्या करते हैं, इस फोर को हंड्रेड में कन्वर्ट करते हैं। सो हंड्रेड में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, four multiply by x consider करते हैं, is equal to hundred answer आना चाहिए। ओके फ्रेंड्स, हमने क्या किया यहाँ पर, फोर में किससे मल्टीप्लाई करने के बाद हंड्रेड मिलेगा। तो फ्रेंड्स क्या करते हैं, x की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। X की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हम इस फोर को राइट हैंड साइड पर शिफ्ट कर देंगे। सो हंड्रेड अपॉन फोर हो जाएगा ये। सो हंड्रेड अपॉन फोर ये कैलकुलेशन करते हैं रफ पेज पर, ये हमने रफ पेज लिया था। So hundred upon four means four से हंड्रेड को डिवाइड करेंगे। फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, यहाँ पर एट राइट कर देंगे। Ten minus eight means two, two के बाद ये जीरो नीचे आएगा एंड फोर फाइव ज़ा कितने होते हैं, ट्वेंटी होते हैं। आपको टेबल पता होगा फोर का, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन एंड फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। ओके, ये टेबल है फोर का, ये आपको पता है। फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन एंड फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने क्या किया, फर्स्टली फोर टू ज़ा एट, यहाँ पर टेन ये नंबर आए हैं, फोर के टेबल में टेन नहीं है, सो टेन से कम नंबर हमने कंसिडर कर लिया। फोर टू ज़ा eight, ten minus eight means two होंगे। टू के बाद ये सेकंड वाला जो जीरो है वो नीचे आ जाएगा एंड यहाँ पर क्या क्रिएट हो जाएगा, ट्वेंटी। सो ट्वेंटी ये नंबर फोर के टेबल में है, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी होते हैं। सो यहाँ पर पाँच का भाग देंगे। सो यहाँ पर हमें क्या मिला है, twenty minus twenty means zero and our quotient is twenty five. So friends हमें x की वैल्यू क्या मिले हैं, ट्वेंटी फाइव। ओके, तो फ्रेंड्स अगर आप ट्वेंटी फाइव एंड फोर को मल्टीप्लाई करते हो तो आपको कौन सा नंबर मिलेगा, हंड्रेड ये नंबर मिलेगा। अगर आपको ये रॉन्ग लग रहा है तो आप चेक भी कर सकते हो, ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई बाय फोर करके। यार four multiply by five means twenty होते हैं। सो ट्वेंटी का unit digit zero here, here two carry, then four two जा eight and eight plus this carry two means ten होंगे। तो फ्रेंड्स मिला ना हमें हंड्रेड। तो फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, ये जो क्वार्टर है that is one upon four, इसके डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई बाय क्या करेंगे, एक्स। एक्स के वैल्यू हमें क्या मिले हैं, ट्वेंटी फाइव है। So friends one upon four multiply by twenty five write कर देंगे। यहाँ पर हमने डिनोमिनेटर पर मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी फाइव किया है, सो न्यूमरेटर पर भी क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी फाइव। जो ऑपरेशन हम डिनोमिनेटर पर कर रहे हैं वही ऑपरेशन हमें न्यूमरेटर पर भी करना है, है ना। हाफ में भी हमने वही किया था।
टू का हमें टेन में कन्वर्ट करना था, इसलिए हमने क्या किया, टू मल्टीप्लाई बाय फाइव यहाँ पर, ओके, यहाँ पर भी आप देख सकते हो एंड यहाँ पर भी two multiply by five. So numerator पर भी वही कैलकुलेशन करना है, वन मल्टीप्लाई बाय फाइव, यहाँ पर भी वही, यहाँ पर four multiply by twenty five कर दिया। सो फ्रेंड्स ट्वेंटी फाइव इसी नंबर से हम न्यूमरेटर को भी मल्टीप्लाई करेंगे। ओके, तो फ्रेंड्स सॉल्व करते हैं ये one multiply by twenty five means twenty five upon four multiply by twenty five means hundred. यहाँ पर ही हमने कैलकुलेशन किया था twenty five multiply by four means hundred. तो फ्रेंड्स यहाँ पर ट्वेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड आ गया। अब हमें क्या करना है, डिनोमिनेटर देखना है, डिनोमिनेटर पर है हंड्रेड। अब मैंने आपको बताया था टेन या फिर टेन के जो मल्टीपल्स होते हैं हंड्रेड, वन थाउजेंड, टेन थाउजेंड, ये अगर डिनोमिनेटर पर आ जाए तो आपको क्या करना है, उनमें जितने जीरोस है उसको काउंट करने हैं एंड उसी प्लेस पर हमारा डेसिमल पॉइंट आने वाला है। ये नोट है ना आपको ध्यान में अच्छे से, जितने जीरोस हैं उतने ही प्लेस पर डेसिमल पॉइंट आएगा। यहाँ पर हंड्रेड में कितने जीरोस हैं, दो जीरोस। सो हमारा जो डेसिमल पॉइंट है वो सेकंड प्लेस पर आ जाएगा। ओके, सो ये जो न्यूमरेटर है उसको एज इट इज राइट कर लेते हैं and decimal point second place पर देते हैं। Here this is zero place, this is first place and this is second place. यहाँ पर आएगा हमारा decimal point and decimal point के लेफ्ट हैंड साइड पर जीरो। सो फ्रेंड्स क्वार्टर का जो वैल्यू है वो है जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव। क्वार्टर इसको आप वन फोर्थ भी बोल सकते हो या फिर वन क्वार्टर भी। ओके, आपको एग्जाम्स में अगर वन फोर्थ दिया जाए तो आपको टेंशन नहीं लेना है, वन फोर्थ का मीनिंग ही क्वार्टर होता है एंड अगर वन क्वार्टर भी दिया जाए तो उसका भी मीनिंग क्वार्टर ही होता है। सो फ्रेंड्स ये जो तीनों हैं quarter, one fourth and one quarter, ये तीनों एक ही हैं। इसका मीनिंग क्या है, one upon four and one upon four को अगर हम डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो हमें क्या मिलेगा, zero point twenty five. Okay friends आप इसे रब पेज पर भी सॉल्व करके देख सकते हो डिवीजन का प्रोसेस यूज करके। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम डिवीजन करते हैं। क्वार्टर का मीनिंग क्या होता है, one by four, that is one upon four. तो फ्रेंड्स अगर हमें डिवीजन करना है तो हम क्या करेंगे, ये जो फोर है डिवीजन के साइन के बाहर राइट कर देंगे, जो डिनोमिनेटर होता है उससे हम न्यूमरेटर को डिवाइड करते हैं। सो फ्रेंड्स फोर आ जाएगा डिवीजन के साइन के बाहर एंड वन आएगा डिवीजन के साइन के अंदर। अब ये कैलकुलेशन करते हैं, फोर जीरो ज़ा जीरो होंगे बिकॉज फोर के टेबल में आपको वन नहीं मिलेगा, वन माइनस जीरो मीन्स वन होंगे। ओके, अभी जीरो के बाद हमें डेसिमल पॉइंट देना है, यहाँ पर ऑटोमेटिकली जीरो आ जाएगा। फ्रेंड्स फोर टू ज़ा एट होते हैं। सो फ्रेंड्स यहाँ पर हम राइट कर देंगे eight, ten minus eight means two. Okay, two के बाद फिर से जीरो आ जाएगा। अब यहाँ पर हमें फिर से डेसिमल पॉइंट ड्रॉ नहीं करना है। क्यों नहीं करना है, बिकॉज हमने एक बार यहाँ पर ड्रॉ कर दिया है तो बार बार इसे ड्रॉ करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आपको ऑटोमेटिकली ज़ीरो बढ़ा देना है जब तक कि हमारा रिमाइंडर जीरो नहीं हो जाता तब तक। तो फ्रेंड्स फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी होते हैं, यहाँ पर पाँच का भाग लगेगा, twenty minus twenty means zero. So हमें आंसर क्या मिला है, zero point twenty five and यहाँ पर तो वही मिला था ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव। सो हमारा जो आंसर है वो करेक्ट है। ओके, अब क्वार्टर का मीनिंग क्या है, ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव। हाफ का मीनिंग क्या है, ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी और zero point five only. Okay, zero point fifty का मीनिंग ही क्या होता है, ज़ीरो पॉइंट फाइव। तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आपको ये क्वार्टर का भी अच्छे से समझ में आया होगा कंसेप्ट। अब नेक्स्ट कंसेप्ट देखते हैं। Here our third concept is three quarters. अब हमें थ्री क्वार्टर्स के बारे में discuss करना है। तो फ्रेंड्स थ्री क्वार्टर्स में सिंपली क्या होता है, थ्री न्यूमरेटर पर राइट कर देंगे एंड डिनोमिनेटर पर आएगा क्वार्टर मीन्स फोर। क्वार्टर का मीनिंग क्या होता है, फोर राइट करना है डिनोमिनेटर पर। हाफ का मीनिंग क्या होता है, वन एंड टू राइट करने हैं। ओके फ्रेंड्स, वन न्यूमरेटर पर, टू डिनोमिनेटर पर। तो फ्रेंड्स अगर आपको थ्री अपॉन फोर इस फ्रैक्शन को डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना है तो वही करना है जैसे कि हमने क्वार्टर में किया था। फ्रेंड्स हम क्या कर देंगे, ये जो थ्री अपॉन फोर है इसका डिनोमिनेटर चेक करेंगे, डिनोमिनेटर है फोर, यहाँ पर भी क्या था, फोर था। यहाँ पर हमने क्या किया था, four multiply by twenty five, तो हमें हंड्रेड मिल गया। फोर के टेबल में टेन नहीं है इसलिए हमने इसे हंड्रेड में कन्वर्ट कर लिया। तो यहाँ पर भी फोर है, इस केस में भी हम वही करेंगे। Okay, four multiply by twenty five कर देंगे एंड जो कैलकुलेशन हमने डिनोमिनेटर पर किया है वही न्यूमरेटर पर भी करना है। न्यूमरेटर पर यहाँ पर क्या है, थ्री है, सो थ्री राइट कर देंगे मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी फाइव। अब ये कैलकुलेशन करते हैं, three multiply by twenty five करेंगे, that is simply twenty five multiply by three. Five three ज़ा फिफ्टीन होते हैं, फिफ्टीन का unit digit five here, here one carry, three two ज़ा six plus this carry one means seven होंगे। सो न्यूमरेटर पर आ जाएगा सेवेंटी फाइव एंड डिनोमिनेटर पर क्या आएगा, four multiply by twenty five. Four multiply by twenty five ये कैलकुलेशन यहाँ पर ही आप देख सकते हो हंड्रेड है। सो यहाँ पर डिनोमिनेटर पर राइट करेंगे हंड्रेड। अब ये कैलकुलेशन सॉल्व करेंगे। सिंपली आपको क्या करना है, जो डेसिमल पॉइंट है वो सेकंड प्लेस पर आने वाला है बिकॉज हंड्रेड में दो जीरोज हैं। ओके, ये फर्स्ट जीरो, ये सेकंड जीरो, तो seventy five as it is write कर देंगे। ये जीरो प्लेस, ये फर्स्ट प्लेस एंड ये सेकंड प्लेस। यहाँ पर आएगा हमारा decimal point and decimal point के लेफ्ट हैंड साइड पर zero. So three quarters means zero point seven five. अगर आप इस थ्री को फोर से डिवाइड करते हैं तो आपको यही आंसर मिलेगा। आप चेक करके मुझे ज़रूर बताना एंड कमेंट सेक्शन में बताना कि आपका आंसर क्या आया, ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी फाइव आया या फिर नहीं। ओके, तो फ्रेंड्स ये आपको खुद चेक करना है, इस फोर से इस थ्री को डिवाइड करना है। फोर आएगा डिवीजन के साइन के बाहर एंड थ्री आएगा डिवीजन के साइन के अंदर। ये कैलकुलेशन आप घर पर चेक करो। तो फ्रेंड्स थ्री क्वार्टर्स का हमने discuss किया है अभी अभी। अब इसके बाद हम लास्ट कंसेप्ट स्टडी करने वाले हैं। लास्ट क्या है? Fourth concept, one and a quarter. अब ये थोड़ा सा अलग है। अब इसमें आपको क्या करना है, वन एंड आया है, one and a quarter, one के साथ एक क्वार्टर है। सो वन सेपरेटली राइट करेंगे एंड अ क्वार्टर है, सो इसके लिए क्वार्टर राइट करेंगे। सिर्फ अ क्वार्टर में क्या होता है, क्वार्टर होता है। Okay, only a quarter. Quarter means one by four. So one and a quarter, इसको हम कैसे राइट करेंगे, वन एंड, यहाँ पर भी आपको ऐसे ही रीड करना है, one and one upon four. अब फ्रेंड्स ये क्या आया है, एक मिक्स फ्रैक्शन आ गया। मिक्स फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, ये फोर दैट इज ये denominator multiply by this number and जो कैलकुलेशन आएगा उसको इस वन के साथ ऐड कर देंगे। ओके, इस न्यूमरेटर के साथ इसको ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स सॉल्व करते हैं। हियर फर्स्टली क्या करना है आपको, four multiply by this one that is denominator multiply by this number and इसमें हमें क्या ऐड करना है, ये numerator that is numerator is one upon denominator पर आएगा फोर। ये जो कैलकुलेशन है वन एंड अ क्वार्टर का, इसको भी आप दो तरीके से सॉल्व कर सकते हो। ये four multiply by one means four होंगे plus one as it is and denominator के फोर एज इट इज। Here four plus one means five upon four आएगा। अब इसको हमें क्या करना है, डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो फ्रेंड्स क्या करेंगे, यहाँ पर भी मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी फाइव कर देंगे बिकॉज डिनोमिनेटर पर क्या है, फोर है। ओके, फोर के टेबल में टेन नहीं है, सो इसे हंड्रेड में कन्वर्ट करने के लिए हम ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे। So five multiply by twenty five numerator four हो जाएगा एंड डिनोमिनेटर पर four multiply by twenty five. Five multiply by twenty five calculation करते हैं। हियर फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का डिजिट फाइव here, here two carry, five to ज़ा ten plus this carry two means twelve. So numerator पर आया one hundred and twenty five and denominator पर क्या आएगा, हंड्रेड आएगा because four multiply by twenty five means hundred. ये कैलकुलेशन सॉल्व करते हैं। हंड्रेड में कितने जीरोस हैं, वन टू। हमारे जो डेसिमल पॉइंट है वो सेकंड प्लेस पर आने वाला है। वन हंड्रेड and twenty five numerator पर है, इसको एज इट इज राइट कर देंगे। सेकंड प्लेस पर हमारा डेसिमल पॉइंट आएगा, ये जीरो प्लेस, ये फर्स्ट प्लेस, ये सेकंड प्लेस, यहाँ पर आएगा हमारा decimal point. So our required answer is one point twenty five.
फ्रेंड्स, ये हो गया हमारा पहला तरीका। इसी टाइप में हमने ये क्वेश्चंस सॉल्व किए हैं। अब एक और सिंपल तरीका मैं आपको बताने वाली हूँ। अगर आपको वो तरीका अच्छा लगे तो मेरा वीडियो ज़रूर लाइक करना। तो फ्रेंड्स, हम दूसरे तरीके से इसे सॉल्व करेंगे। वन एंड अ क्वार्टर का मीनिंग क्या होता है? One and one upon four. अब इसे हमें क्या करना है, डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना है। फ्रेंड्स, ये जो one and one upon four है, इसके बीच में हमेशा प्लस साइन होता है, बट ये हम राइट नहीं करते। आपको हमेशा ध्यान में रखना है, ये बड़े-बड़े बच्चों को भी नहीं पता होता, इलेवन ट्वेल्व के स्टूडेंट्स को भी ये चीज़ ज़्यादातर पता नहीं है। फ्रेंड्स, ये जो one and one upon four है, one and one upon four है ना, सो एंड मीन्स क्या होता है, उसके साथ, ये दोनों साथ हैं, इसके लिए हमें इसमें प्लस का साइन देना पड़ता है, बट हम ज़्यादातर इसे इंट्रोड्यूस नहीं करते। ओके, मैथ में सिर्फ यही राइट करते हैं हम, one and one upon four. अगर आपको कुछ इस टाइप का फ्रैक्शन दिया जाए three and one upon two, तो फ्रेंड्स इन दोनों के बीच में भी प्लस का साइन है, बट अगर थर्टी वन अपॉन टू आए तो इसके बीच में आपको प्लस का साइन नहीं लगाना है। अगर ये नंबर जो पहले वाला नंबर है वो इस लाइन के बराबर आए, दैट इज मिडल में आए, ओके, कंसिडर करते हैं ये four and one upon three, ये फोर क्या आए हैं, इस लाइन के मिडल में आए हैं, ओके, लाइन के साथ आए हैं, सो यहाँ पर हम प्लस का साइन लगा सकते हैं। ओके, तो फ्रेंड्स ये एक कंसेप्ट आपको अच्छे से ध्यान में रखना है, इनके बीच में हमेशा प्लस का साइन होता है। तो ये कंसेप्ट आपका क्लियर हो गया। इसके बाद हमें क्या करना है, ये जो वन है इसको एज इट इज राइट करने प्लस का साइन लगा देंगे। ओके, ये, ये है हमारा सेकेंड तरीका। अब फ्रेंड्स ये क्या है, क्वार्टर है। Okay, one and a quarter है, वन को सेपरेटली राइट कर देंगे, प्लस का साइन लगा देंगे एंड ये क्वार्टर है, सो इसे भी सेपरेट राइट कर देंगे, one plus one upon four. ये जो one and one upon four है इसका ये मीनिंग क्या होगा, one plus one upon four. Okay, तो वन के बाद आएगा फिर से प्लस साइन, ये क्या है, वन अपॉन फोर है, दैट इज क्वार्टर है। क्वार्टर की वैल्यू हमने फाइंड आउट की थी, क्वार्टर की वैल्यू क्या होती है, जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव। फ्रेंड्स ये half, quarters and three quarters, इनके जो वैल्यूज़ हैं वो आपको हमेशा ध्यान में रखने हैं। हाफ की वैल्यू क्या होती है, इस हाफ की वैल्यू होती है जीरो पॉइंट फाइव जीरो और सिंपली जीरो पॉइंट फाइव। क्वार्टर की वैल्यू हमेशा क्या होती है, Zero point twenty five and three quarters की वैल्यू क्या होती है? ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी फाइव। तो इन्हीं वैल्यूज़ के बेस पर हम बड़े बड़े एग्जाम्पल्स सॉल्व कर सकते हैं। हाफ की वैल्यू होते हैं ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी, क्वार्टर की वैल्यू होती है zero point twenty five and three quarters की वैल्यू होती है ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी फाइव। तो फ्रेंड्स ये कंसेप्ट आपको अच्छे से ध्यान में रखना है। अगर आप ये कंसेप्ट अच्छे से ध्यान में रखते हैं तो आपको कौन सा भी प्रॉब्लम सॉल्व करने में डिफ़िकल्टी नहीं आएगी या फिर दिक्कत नहीं होगी। तो फ्रेंड्स फिर से आते हैं हम हमारे फोर्थ एग्जाम्पल पर। यहाँ पर क्या है, वन एंड अ क्वार्टर है। क्वार्टर का मीनिंग क्या होता है, ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव। हमने अभी अभी देखा था यहाँ पर हाफ में ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी, क्वार्टर में zero point twenty five and three quarter में ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी फाइव। यहाँ पर भी मैं आपको दिखाती हूँ, हाफ का वैल्यू ज़ीरो पॉइंट फाइव या फिर ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी भी आप इसे राइट कर सकते हो। इन दोनों का मीनिंग एक ही होता है। देन क्वार्टर का मीनिंग क्या होता है, zero point twenty five and lastly three quarter का मीनिंग होता है ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी फाइव। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने क्वार्टर की वैल्यू राइट की है ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव। अब ये जो वन एंड ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव है इन दोनों को हम ऐड कर देंगे बिकॉज यहाँ पर मिडल में क्या है, प्लस का sign. So friends one plus zero point twenty five है, ये इस वन के बाद क्या आएगा, डेसिमल पॉइंट आएगा। ओके, सो ये जो डेसिमल नंबर है ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव, इसका जो डेसिमल पॉइंट है ये वाला, इसको इस डेसिमल पॉइंट के नीचे ही राइट कर देंगे। ये नंबर भी राइट करते हैं ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव। ओके, इस वन के बाद कुछ भी नहीं है, मीन्स ज़ीरो लगा देंगे, एडिशन कर देंगे, zero plus five means five, zero plus two means two, ये decimal point as it is, one plus zero means one. So friends हमें आंसर मिला है वन पॉइंट ट्वेंटी फाइव एंड यहाँ पर भी वही आंसर आया था। ओके, ये थोड़ा सा लंबा प्रोसेस हो गया एंड ये हमने फास्टली कर दिया बिकॉज हमें वन क्वार्टर की वैल्यू पता थी। वन क्वार्टर की या फिर सिर्फ क्वार्टर की वैल्यू होती है ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव, उसकी वैल्यू हमने यहाँ पर पुट कर दी एंड ये जो वन था इसको ऐड करने के बाद हमें क्या मिला, वन पॉइंट ट्वेंटी फाइव मिल गया, हो गया हमारा आंसर। ये जो प्रोसेस है वो बहुत ही लंबा प्रोसेस है। तो फ्रेंड्स आपको जो प्रोसेस अच्छा लगे वो आप चूज़ कर सकते हो, मैं आपको फोर्स नहीं करूँगी कि आप यही चूज़ कर दो, बट अगर आप ये वैल्यूज़ ध्यान में रखते हैं half, quarter and three quarters की, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी प्रॉब्लम सेट सॉल्व करने में या फिर कोई भी एग्जाम्पल सॉल्व करने में। ओके, तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आपको एक कंसेप्ट अच्छे से समझ में आया होगा। अब हम कुछ एग्जाम्पल सॉल्व कर देंगे एंड उसके बाद प्रॉब्लम सेट फोर्टी सॉल्व करेंगे। तो प्लीज़ फ्रेंड्स ये वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है ये। आपको इलेवन ट्वेल्थ में भी इसका फुल कंसेप्ट है। तो फ्रेंड्स मैं आपको रिक्वेस्ट करती हूँ बार बार ये वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखना, आपके फ्यूचर के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ओके, तो फ्रेंड्स सॉल्व करते हैं कुछ एग्जाम्पल्स, बहुत ही सिंपल सिंपल एग्जाम्पल्स हैं। अब हमें half quarter and three quarter की वैल्यू पता है तो हम फटाफट से सभी एग्जाम्पल्स सॉल्व करेंगे। ओके, सो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं हमारे कुछ एग्जाम्पल्स। तो फ्रेंड्स अभी अभी हमने half, quarter and three quarters की वैल्यूज पता कर ली। अब हम क्या करने वाले हैं, कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं। सिर्फ सिक्स एग्जाम्पल्स हैं, हम फास्टली एक एक करके सभी सॉल्व कर देंगे। एंड इसके बाद Problem Set 40 भी इसी लेक्चर में सॉल्व करने वाले हैं। हाफ मीन्स क्या होता है फ्रेंड्स, वन अपॉइंट टू होता है एंड इसका मीनिंग होता है जीरो पॉइंट फाइव जीरो, या फिर आप इसे जीरो पॉइंट फाइव भी राइट कर सकते हो। इन दोनों का मीनिंग एक ही है। हाफ के बाद हमने discuss किया था अ क्वार्टर, अ क्वार्टर या फिर वन फोर्थ या फिर वन क्वार्टर, ये तीनों एक ही है। इनका मीनिंग क्या है, वन अपॉन फोर एंड इनका वैल्यू क्या है, जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव। इसके बाद हमने थ्री क्वार्टर्स discuss किया था, थ्री क्वार्टर्स, इसको हम क्या बोलते हैं, थ्री फोर्थ, इसको हम थ्री फोर्थ भी बोल सकते हैं। एंड इसको हम कैसे राइट करते हैं डेसिमल फ्रैक्शन में, थ्री अपॉन फोर एंड इसका मीनिंग क्या होता है, जीरो पॉइंट सेवेंटी फाइव। तो फ्रेंड्स ये तीनों वैल्यूज हमें पता है। अब हम सभी एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे। ये फर्स्ट एग्जाम्पल क्या है, fifty one and half. So friends fifty one and half है। ओके, एंड अगर आया है तो आपको फिफ्टी वन को आगे राइट करना है एंड हाफ ऐसे राइट करना है। ये जो नंबर है पहले दिया हुआ वो इस हॉरिजॉन्टल लाइन के मिडल में ही आना चाहिए। ओके, उसके साइड में आना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये फिफ्टी वन एंड हाफ है, तो इसे हम कैसे राइट करेंगे, fifty one plus one upon two. इन दोनों का मीनिंग एक ही है। मैंने आपको अभी अभी बताया था one and a quarter means one and one upon four. इसको ही हम कैसे राइट कर सकते हैं, वन प्लस वन अपॉन फोर। यहाँ पर प्लस का साइन होता है बट हम राइट नहीं करते। ऐसे राइट करने के लिए हम इसे सेपरेट करके राइट कर सकते हैं। फिफ्टी वन को हमने सेपरेट राइट कर दिया, plus one upon two, that is half. Half means one upon two होता है, है ना। अब हाफ की वैल्यू हमें पता है, सो हाफ की वैल्यू पुट करेंगे एंड फिफ्टी वन को एंड उस वैल्यू को ऐड कर देंगे। So fifty one plus one upon two means half and half का मीनिंग क्या होता है, जीरो पॉइंट फिफ्टी और जीरो पॉइंट फाइव। तो जीरो पॉइंट फिफ्टी यहाँ पर राइट कर देंगे, इनको ऐड करते हैं friends, fifty one plus ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी है। फिफ्टी वन के बाद आएगा डेसिमल पॉइंट, यहाँ पर डेसिमल पॉइंट के नीचे डेसिमल पॉइंट राइट कर देंगे, बिकॉज एडिशन या फिर सब्ट्रैक्शन करते समय डेसिमल पॉइंट के नीचे ही डेसिमल पॉइंट आना चाहिए, नहीं तो हमारा आंसर रॉन्ग हो सकता है। So friends second number write कर देंगे ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी। अब यहाँ पर फिफ्टी वन के बाद कुछ नहीं है, मीन्स दो जीरोज लगा देंगे, यहाँ पर दो डिजिट्स हैं इसके लिए। Okay, zero plus zero means zero, zero plus five means five, decimal point as it is, one plus zero means one and ये five as it is. So friends our answer is fifty one point five zero या फिर फिफ्टी वन पॉइंट फिफ्टी। ये हो गया फिफ्टी वन एंड हाफ का आंसर। ओके, सो यहाँ पर हम लास्टली राइट कर सकते हैं therefore fifty one and one upon two is equal to fifty one point five zero. ये हो गया हमारा आंसर। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, two and three quarters. So friends two and है यहाँ पर, तो फ्रेंड्स टू आगे राइट कर देंगे एंड थ्री क्वार्टर्स हैं। सो थ्री क्वार्टर्स में कितने होते हैं, three upon four. Okay, so three upon four कुछ इस टाइप में राइट कर देंगे। अब यहाँ पर एंड आया है बीच में, सो यहाँ पर प्लस का साइन लगा देंगे। ओके, नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, two plus three upon four. Friends three upon four की वैल्यू यहाँ पर पुट कर देंगे, two plus as it is, three upon four means zero point seventy five. Okay, अब two and zero point seventy five को ऐड कर देंगे, हमारा आंसर मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स ये एडिशन कुछ इस टाइप में होगा, टू के बाद आएगा डेसिमल पॉइंट एंड ये जीरो पॉइंट सेवेंटी फाइव का डेसिमल पॉइंट आएगा यहाँ पर। ऐड करते हैं, zero plus five means five, zero plus seven means seven, ये decimal point as it is, two plus zero means two. यहाँ पर हमें आंसर मिला है two point seventy five. Next example friends, here our next example is seventy one and a quarter. Seventy one and आया है, उसके बाद क्या है, क्वार्टर है। तो seventy one and a quarter, quarter means one upon four. तो इसके बीच में प्लस का साइन है, इसको सेपरेटली राइट कर देंगे, seventy one plus one upon four. Quarter का मीनिंग क्या होता है, जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव। अब ये ऐड करते हैं, seventy one point double zero plus zero point twenty five. Zero plus five means five, zero plus two means two, decimal point as it is, one plus zero means one, ये seven as it is. So our required answer is seventy one point twenty five. The next example thirty and three quarters. So friends thirty and आया है यहाँ पर भी, सो यहाँ पर बीच में प्लस का साइन आ जाएगा, बट आपको इसे नेक्स्ट स्टेप में राइट करना है, इसके लिए हम यहाँ पर राइट नहीं करेंगे। थ्री क्वार्टर्स हैं, थ्री क्वार्टर में three upon four, so thirty and three upon four ये इसका मीनिंग हो जाएगा। एंड नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, इसके बीच में प्लस का साइन लगा देंगे, thirty plus three upon four.
Okay friends, three quarters का मीनिंग क्या होता है? 0.75 आपको पता है three quarter means three fourth which is equal to three upon four and is equal to zero point seventy five. अब इन्हें ऐड कर देंगे thirty plus zero point seventy five. Thirty के बाद डेसिमल पॉइंट आ जाएगा, डेसिमल पॉइंट के बाद दो जीरोस, ये zero plus five means five, zero plus seven means seven, ये decimal point as it is, यहाँ पर भी zero plus zero means zero and ये three as it is. So our required answer is thirty point seventy five. Okay, एक मिनट में भी आप इसे सॉल्व कर सकते हो, एक मिनट से कम आपको टाइम लगेगा, बट सिर्फ आपको क्या ध्यान में रखना है, ये तीन वैल्यूज, हाफ की वैल्यू होती है 0.5, आपको हम कैसे राइट करते हैं वन अपॉन टू, क्वार्टर की या फिर वन फोर्थ की या फिर वन क्वार्टर की वैल्यू होती है 0.25, आप इसे कैसे राइट करते हैं one upon four. Then last value three quarter means three fourth, इसकी वैल्यू क्या है 0.75 एंड इसको हम कैसे राइट करते हैं थ्री अपॉन फोर। ओके, यही तीन वैल्यूज पर हम एग्जाम्पल एक मिनट से कम समय में सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको ये वैल्यूज पता नहीं है तो आपको बहुत बहुत ही समय लग जाएगा एंड एग्जाम भी ख़त्म हो जाएगा, है ना फ्रेंड्स। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। Next example is 63 and half. So 63 and half है, सो हाफ का मीनिंग क्या होता है वन अपॉन टू, एंड हाफ है इसलिए यहाँ पर राइट कर देंगे one upon two. Okay, 63 and one upon two, इनके बीच में क्या होता है प्लस का sign, 63 plus one upon two. So 63 as it is, plus का साइन भी एज इट इज। यहाँ पर क्या है वन अपॉन टू है मीन्स हाफ है, हाफ का मीनिंग क्या होता है 0.50। अब इन्हें ऐड कर देंगे sixty three point double zero plus zero point fifty, ये जीरो प्लस जीरो में zero, zero plus five में five, decimal point as it is, three plus zero में थ्री एंड ये six as it is. So our required answer is 63.50। अब हम लास्ट एग्जाम्पल स्टडी करने वाले हैं। Here our last example is four and a quarter. इसके बाद हम Problem Set 40 सॉल्व करेंगे। So friends, four and a quarter है, quarter means one upon four. So यहाँ पर राइट करेंगे one upon four, four and one upon four. So friends, four plus one upon four, इसे आप राइट कर सकते हो। Okay, so four plus one upon four means quarter and quarter का वैल्यू क्या होता है 0.25। सो यहाँ पर राइट करेंगे 0.25, four point double zero plus zero point twenty five, calculation solve कर देंगे, मिल जाएगा हमारा आंसर। ये zero plus five means five, zero plus two means two, decimal point as it is, four plus zero means four. Okay.
फ्रेंड्स ये एग्जाम्पल प्रैक्टिस करने के बाद आप इसे थर्टी सेकेंड में सॉल्व कर सकते हो। ओके, बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल्स हैं, बट आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा अच्छे से। अलग अलग एग्जाम्पल आप ले सकते हो, आपके पेरेंट्स को पूछ सकते हो अलग अलग एग्जाम्पल्स एंड उसे सॉल्व करो। मुझे पक्का पता है आप इसे थर्टी सेकेंड में सॉल्व कर पाओगे, कैलकुलेट कर पाओगे। सिर्फ आपको ये थ्री वैल्यूज़ पता होना चाहिए। ओके, तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आपको ये एग्जाम्पल्स भी अच्छे से समझ में आए होंगे। अब हम क्या करते हैं, Problem Set 40 फास्टली स्टार्ट करते हैं एंड उसके भी सभी एग्जाम्पल्स को लेस देन थर्टी सेकेंड में सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं problem set number 40। Here friends problem set number 40, इसमें एक ही क्वेश्चन है एंड इस क्वेश्चन में सेवन सब क्वेश्चन हैं। ओके, ये भी उस टाइप के हैं, अभी अभी हमने जैसे एग्जाम्पल सॉल्व किए थे ना, उसी टाइप के ये एग्जाम्पल्स हैं। आप इसे फास्टली सॉल्व कर पाओगे। ओके, तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। यहाँ पर क्वेश्चन क्या दिया है, write the following fractions as decimal fraction. इन्हें डेसिमल फ्रैक्शन में हमें राइट करना है। ओके, अब फ्रेंड्स यहाँ पर सेवन सब क्वेश्चन हैं। फर्स्ट सब क्वेश्चन क्या है, two and a half. Two and a half है, हाफ का मीनिंग क्या होता है, वन अपॉन टू। तो फ्रेंड्स एंड आया है यहाँ पर, so two and one upon half इस टाइप में हम इसे राइट करेंगे। इसके बीच में प्लस का साइन होता है, so two plus one upon two write कर देंगे। Friends two plus as it is, half का मीनिंग क्या होता है, जीरो पॉइंट फिफ्टी और जीरो पॉइंट फाइव जीरो। सो यहाँ पर राइट कर देंगे उसकी वैल्यू एंड ये ऐड कर देंगे two plus zero point five zero. Two के बाद आएगा डेसिमल पॉइंट, ये डेसिमल पॉइंट के नीचे डेसिमल पॉइंट आएगा जीरो पॉइंट फिफ्टी। ओके, टू के बाद डेसिमल पॉइंट है एंड इसके बाद दो जीरोस लगा देंगे बिकॉज यहाँ पर दो डिजिट्स हैं। ओके, जीरो प्लस जीरो means zero, zero plus five means five, decimal point as it is, two plus zero means two. So our required answer is two point fifty. Then next example is two and a quarter. Quarter means one upon four. Okay, two and a quarter है। सो फ्रेंड्स इसे हम कैसे राइट करेंगे, two and one upon four. इसके बाद क्या आएगा, which is equal to two plus one upon four. One upon four का मीनिंग क्या होगा, जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव। आपको पता है ना, one upon four means zero point twenty five, one upon two means zero point fifty and three upon four means zero point seventy five. Three upon four means three and a quarter. One upon four means क्या होता है फ्रेंड्स, अ क्वार्टर या फिर वन क्वार्टर या फिर वन फोर्थ। तो फ्रेंड्स वन अपॉन फोर का मीनिंग है जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव।
टू एंड zero point twenty five को ऐड कर देंगे। Here two plus zero point twenty five, two के बाद आएगा डेसिमल पॉइंट, यहाँ पर जीरोज आ जाएंगे। Zero plus five means five, zero plus two means two, decimal point as it is, two plus zero means two. तो friends our required answer is two point twenty five. Then next example देखते हैं। Here our next example is two and three quarters. So friends two and three quarters है, three quarter means three upon four. So two and three upon four, इसको हम कैसे राइट करते हैं, two plus three upon four which is equal to two plus three upon four means zero point seventy five. So zero point seventy five. अब इन्हें ऐड करने के बाद हमें क्या मिलेगा, टू पॉइंट सेवेंटी फाइव। आप घर पर अच्छे से चेक करके देख सकते हो, two plus zero point seventy five means two point seventy five. मैं करके ही दिखाती हूँ। यार टू, इसके बाद आएगा decimal point plus zero point seventy five है, जीरो पॉइंट सेवेंटी फाइव का जो डेसिमल पॉइंट है वो इस टू के डेसिमल पॉइंट के नीचे ही आना चाहिए। ओके, यहाँ पर आएगा जीरो, ये पॉइंट सेवेंटी फाइव, ये टू के बाद आएंगे दो जीरोस। ओके, ऐड करते हैं, zero plus five means five, zero plus seven means seven, ये decimal point as it is, two plus zero means two. Our required answer is two point seventy five. Then next example is ten and a half. So friends ten and आया है, और इसके बाद क्या है, हाफ है। So ten and one upon two which is equal to ten plus one upon two which is equal to ten plus one upon two के वैल्यू क्या होती है, जीरो पॉइंट फाइव जीरो। एंड ये सॉल्व करने के बाद आपको क्या मिलेगा, ten point fifty. This is our required answer. Then fifth example fourteen and three quarters. So friends fourteen ऐसे राइट करते हैं हम, वन फोर एंड थ्री क्वार्टर्स हैं, थ्री क्वार्टर में three upon four. So fourteen and three upon four which is equal to fourteen plus three upon four which is equal to fourteen plus three upon four means zero point seventy five. Okay, fourteen and zero point seventy five को ऐड करने के बाद हमें क्या मिलेगा, fourteen point seventy five. Then our sixth example is sixteen and a quarter. So friends sixteen and a quarter है। सो क्वार्टर मीन्स क्या होता है, one upon four. Sixteen and quarter में sixteen and one upon four which is equal to sixteen plus one upon four and is equal to sixteen plus one upon four means zero point twenty five. अब सिक्सटीन एंड जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव को ऐड करने के बाद क्या मिलेगा, sixteen point twenty five. So this is our required answer. Then seventh example देखते हैं, ये हमारा लास्ट एग्जाम्पल है।
Okay, हमने ये example less than 30 second में सॉल्व किए हैं, बहुत ही फास्टली हम इसे सॉल्व करते आ रहे हैं। सेवेंथ एग्जाम्पल है 28 and a half. So friends 28 and a half है, सो यहाँ पर ऐसे राइट करेंगे, half means one upon two. Okay, 28 and 1 upon 2 which is equal to 28 plus 1 upon 2 which is equal to 28 plus 0.50 which is equal to 28.50. Friends, this is our required answer of question number 7. तो फ्रेंड्स आज के इस लेक्चर में हमने प्रॉब्लम सेट नंबर 40 सॉल्व किया है। अगर आपको कुछ डाउट्स है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। अगर आपको ये वीडियो सचमुच अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना एंड हमारा चैनल आपके दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर करना। एंड अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लेना। Thank you so much for watching my video. Next videos भी आप ज़रूर देखिए। See you on next lecture. Have a nice day.